केवल पढ़ने के लिए। शाबाश! अपने आसपास हमने बहुत से स्वस्थ और संपन्न लोग देखे होंगे, जिन्हें औरों से या अपने आप से बहुत शिकायतें रहती हैं। इसी दुनिया में ऐसे भी कई लोग हैं जिनके शरीर के अंग उनका साथ नहीं देते, पर अपनी हिम्मत, धैर्य, परिश्रम और दृढ़ निश्चय से वे सभी को हैरान कर देते हैं। ऐसे लोगों को हमारा सलाम। दीपा मलिक। दीपा मलिक जन्म 30 सितंबर 1970 ने 2016 पैरा ओलंपिक में शॉटपुट में रजत पदक जीतकर इतिहास रचा। 30 वर्ष की उम्र में तीन ट्यूमर सर्जरी और शरीर का निचला हिस्सा सुन्न हो जाने के बावजूद उन्होंने न केवल शॉटपुट एवं जैवलिन थ्रो में राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में पदक जीते हैं, बल्कि तैराकी एवं मोटर रेसिंग में भी कई स्पर्धाओं में हिस्सा लिया है। उन्होंने भारत की राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में तैंतीस स्वर्ण तथा चार रजत पदक प्राप्त किए हैं। वे भारत की ऐसी पहली महिला हैं जिन्हें हिमालय कार रैली में आमंत्रित किया गया। वर्ष 2008 तथा 2009 में उन्होंने यमुना नदी में तैराकी तथा स्पेशल बाइक सवारी में भाग लेकर दो बार लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में अपना नाम दर्ज करवाया। यही नहीं, सन 2007 में उन्होंने ताइवान तथा 2008 में बर्लिन में जैवलिन थ्रो तथा तैराकी में भाग लेकर रजत एवं कांस्य पदक प्राप्त किए। कॉमनवेल्थ गेम्स की टीम में भी वे चयनित की गईं। पैरालंपिक खेलों में उनकी उल्लेखनीय उपलब्धियों के कारण भारत सरकार ने उन्हें अर्जुन पुरस्कार प्रदान किया। पैरालंपिक खेलों में मेडल जीतने वाली दीपा मलिक पहली भारतीय महिला बन गई हैं। मरियप्पन थांगावेलू। एक बस ने पाँच वर्षीय मरियप्पन को टक्कर मार दी थी। इस दुर्घटना में उनका एक पैर कट गया। बचपन में मरियप्पन को वॉलीबॉल खेलना अच्छा लगता था और अपने एक पैर के खराब हो जाने के बावजूद वे इसे खेलते रहे। उनकी प्रतिभा को देखते हुए एक बार उनके शिक्षक ने कहा कि वे ऊँची कूद में हाथ क्यों नहीं आजमाते। मरियप्पन को बात जच गई और चौदह साल की उम्र में उन्होंने पहली बार ऊँची कूद की प्रतिस्पर्धा में हिस्सा लिया, वो भी सामान्य एथलीटों के खिलाफ। उस प्रतिस्पर्धा में वे दूसरे स्थान पर रहे। 2016 में मरियप्पन का चयन पैरालंपिक खेलों की भारतीय टीम में हो गया, जिसमें मरियप्पन ने स्वर्ण पदक जीतकर भारत का मस्तक ऊँचा किया।